ओम नमो शिवाय। आपका अपने चैनल Sanjhi bera में बहुत बहुत स्वागत है। माता लक्ष्मी आपको खुद संकेत देती हैं कि आपका आने वाला साल, आने वाला समय कैसे बीतेगा। जैसे जब आप दीपावली पर सफाई करते हैं, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको आप बिल्कुल भूल चुके होते हैं, वह अचानक से मिल जाएं तो ये भी आपका एक अच्छा संकेत होता है। आइए जानते हैं वो क्या चीज़ें हैं। नंबर एक, यदि आप घर की साफ सफाई कर रहे हैं, अपनी अलमारी साफ करें, अचानक से किसी कपड़े में, किसी पर्स में आपको पैसे मिल जाएं जिनको आप बिल्कुल भूल चुके हों, तो ये बहुत अच्छा संकेत होता है। इन पैसों को किसी धार्मिक कार्य या किसी गरीब को दे देना चाहिए। इससे लक्ष्मी माता बहुत प्रसन्न होती हैं और आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कृपा बरसाती हैं। नंबर दो, घर की पूजा स्थल पर साफ सफाई के दौरान कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें नहीं मिलती हैं, हम ढूंढते रह जाते हैं, लेकिन दीपावली के वक्त साफ सफाई करते वक्त यदि कृष्ण जी की मुरली या मोर पंख मिल जाए तो ये बहुत शुभ माना जाता है, क्योंकि इन चीज़ों का संबंध विष्णु के अवतार श्री कृष्ण जी से है। इसके मिलने से घर में लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है। नंबर तीन, साफ सफाई के दौरान आपको कौड़ी या शंख मिल जाए तो उसे गंगा जल से स्नान कराएं, उसके बाद उसको पूजा वाले स्थान पर रखें। दूसरे दिन उसको उठाकर अपने जहाँ पर अलमारी या तिजोरी हो वहाँ पर रखें। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि संपदा सब कुछ आती है और माता लक्ष्मी का वास भी होता है। नंबर चार, रसोई साफ करते समय यदि वह चावल मिल जाए, कई बार ऐसा होता है कि हम लोग थोड़े से चावल रख देते हैं कि ये चावल कभी विशेष होगा तब बनाएंगे, नहीं मिलते हैं, और दीपावली की सफाई करते वक्त अचानक से वह चावल आपको मिल जाएं जिनको आप बिल्कुल भूल चुके हो, तो ये आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली हो और इसका ये संकेत मिलता है कि आपका आने वाला साल बहुत ही अच्छा बीतेगा। नंबर पाँच, घर की साफ सफाई करते वक्त यदि आपको कोरा लाल कपड़ा या लाल रुमाल मिल जाए तो उसको संभाल कर रख लेना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि ये लाल कपड़ा आपके आने वाले सुनहरे कल का संकेत देता है। तो ये छोटे छोटी चीज़ें हैं, यदि आपको अचानक से मिल चुक मिल जाएं जिनको आप बिल्कुल भूल चुके हो, तो आप समझिए कि आपका अच्छा समय आ चुका है। लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बन रही है। ओम नमो शिवाय।